देखिए, आपने अगर कोई प्रॉपर्टी खरीदी है, रजिस्ट्री करवाई किसी प्लॉट की, तो आपको लग रहा होगा मैंने सही प्रॉपर्टी खरीद ली, लेकिन हो सकता है ये फ्रॉड आपके साथ भी हो गया हो। ये अंश से अधिक विक्रय जो है प्रॉपर्टी डीलर कर रहे हैं, या आप खरीदने जा रहे हैं प्रॉपर्टी, प्लान बना रहे हैं, तो ये धोखाधड़ी समझ लीजिए सबसे ज़्यादा यही धोखाधड़ी हो रही है। और प्रॉपर्टी डीलर कर रहे हैं, बाकायदा रजिस्ट्री भी हो रही है और आप लोग पता भी नहीं लगा पा रहे हैं उसके परिणाम दुष्परिणाम क्या होते हैं। आपको 10 साल बाद, 5 साल बाद सरकार या किसी का नोटिस आता है, या आपका वहां से कब्जा हटा दिया जाएगा, या आपकी रजिस्ट्री कैंसिल हो जाएगी। अब ये सब होगा कैसे वो जान लीजिए। मैं जिस फ्रॉड के बारे में बता रहा हूं वो है अंश से अधिक विक्रय। सबसे पहले ये आदेश देखिए, जिन लोगों के साथ धोखाधड़ी हुई है वो आदेश देखिए, उसके बाद मैं बता रहा हूं कि कैसे ये फ्रॉड लोग बाग कर रहे हैं और आप कैसे जांच पड़ताल करें इसकी। देखिए, एक व्यक्ति ने जमीन खरीदी थी, जमीन खरीदने के बाद बेनामा के आधार पर उन्होंने दाखिल खारिज यानी कि नामांतरण के लिए वाद प्रस्तुत किया और ये आदेश हुआ कि अमित कुमार इंतजार में सह खातेधारक इंतजार पुत्र मुश्ताक खाते पर शून्य अंश होने के कारण आपकी पत्रावली निरस्त की जाती है, यानी कि आपका दाखिल खारिज नहीं हो सकता। ये मैंने पिछले वीडियो में भी आदेश दिखाया था। अब आप समझ लीजिए, ये आदेश जो है आपके साथ ना हो, आपकी रजिस्ट्री कैंसिल ना हो। और बड़ी चालाकी से ये प्रॉपर्टी डीलर जो है वो फ्रॉड कर रहे हैं और बड़े पैमाने पे कर रहे हैं, ठीक है। बड़ी बड़ी प्रॉपर्टी डीलर जिनकी लेआउट वगैरह जारी नहीं है, वहाँ भी जो है ये फ्रॉड हो रहा है। अब क्या हो रहा है देखिए साथियों, सबसे पहले ये नक्शा देखिए, ये मैंने कुछ नक्शा तैयार किया है। मान लीजिए एक प्रॉपर्टी डीलर है, ए प्रॉपर्टी डीलर है, वो उसने एक प्लॉटिंग की है, ठीक है। उसने जो है साथियों 975 वर्ग मीटर जो है वो जमीन खरीदी है, ठीक है, लगभग कहें तो 10,500 वर्ग मीटर या 0.097 हेक्टेयर जमीन, ठीक है, खरीद ली उसने, रजिस्ट्री करवा ली, उसने म्यूटेशन भी करवा लिया, ठीक है, और उसने प्लॉटिंग काटी, छह प्लॉट उसने जो है काटे हैं। अब प्लॉट, एक प्लॉट का रेशियो का रहने वाला है तीस बाई पचास, तीस बाई पचास के छह प्लॉट हैं और एक बीस फुट की रोड दी जो कि एक सौ फुट, एक सौ अस्सी फुट लंबी है, ठीक है, प्लॉट। अब मान लीजिए आप इसमें प्लॉट खरीद लेते हैं साथियों, ठीक है, आपने खरीदा, पहला खरीदा, दूसरा खरीदा, तीसरा, आप लोगों ने रजिस्ट्री करवा ली, आपने देखा इसका म्यूटेशन है, आपने देखा इसकी रजिस्ट्री भी है, ठीक है, आपने देखा सब कुछ सही है, आपने देखा 143 80 भी है, ये छह प्लॉट आपने मान लीजिए किसी ने किसी ने खरीद लिए, ये छह प्लॉटों की आपने रजिस्ट्री करवा ली। अब देखिए आपने रजिस्ट्री करवा ली, आपने भले कब्जा ले लिया हो, मकान बनवा लिया हो, लेकिन आपके साथ धोखाधड़ी हो चुकी है, सभी डॉक्यूमेंट सही है, फिर भी क्या अंश से अधिक विक्रय हो चुका है। अब देखिए मैं आपको प्रूफ करके बता रहा हूं कैसे हुआ है और कैसे रजिस्ट्री कैंसिल होगी वो आप जान लीजिए। एक चीज साथियों और, अगर आप बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या आप उत्तर प्रदेश में कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, आप डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं कि डबल रजिस्ट्री अंश से अधिक विक्रय या जमीन विवादित तो नहीं, तो वो भी आप चेक करवा सकते हैं। देखिए साथियों फ्रॉड कैसे हुआ वो आप जान लीजिए। ये छह प्लॉट दिए, आपने ये नहीं देखा कि ये छह प्लॉट कितने कितने वर्ग फुट कितने कितने एरिया में हैं, ठीक है, आपने ये नहीं देखा कि इसने कितना खरीदा था, कितना बेच दिया। अब इसने ज्यादा बेच दिया, ज्यादा कैसे बेच दिया देखिए 975 वर्ग मीटर खरीदा था, ठीक है, ठीक है भाई। अब यहाँ पे इसने छह प्लॉट काट दिए, यानी कि छह प्लॉट का रेशियो कितना हो गया, क्षेत्रफल 836 स्क्वायर मीटर। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने लिखा है प्लॉट का क्षेत्रफल, प्लॉट का क्षेत्रफल कितना हो गया 836 स्क्वायर मीटर, ठीक है। और इसने इन प्लॉट्स को रास्ता दिया, वो दिया है 20 बाई एक सौ अस्सी, ठीक है भाई। 20 फुट की रोड थी, 180 फीट इसने जो भी प्लॉट, प्लॉट जिन्होंने खरीदा उन्हें रास्ता भी देना पड़ेगा। तो इसकी रोड में जो जमीन गई है वो है 148 स्क्वायर मीटर, ठीक है। अब इसका जरा टोटल कर दीजिए आप, इसका टोटल हो रहा है साथियों 1123 वर्ग मीटर। भाई इसने 975 वर्ग मीटर खरीदी है और 1123 वर्ग मीटर बेच दी। ये कैसे हुआ? ये इलीगल हो गया ना। बाकी 148 वर्ग मीटर की अवैध रजिस्ट्री हो गई। अब इसमें से जिसने बाद में प्लॉट लिया होगा उसकी रजिस्ट्री कैंसिल होगी, या बाद में जिसने रजिस्ट्री करवाई होगी उसकी रजिस्ट्री कैंसिल होगी और उसका म्यूटेशन भी नहीं हो गया। अगर होगा तो पहले वाले उसे कैंसिल भी करवा सकते हैं, ठीक है। अब साथियों हुआ क्या, इसने 975 खरीदी थी, अब बेच दी एक, नौ सौ पचहत्तर बेच दी एक हज़ार एक सौ तेईस वर्ग मीटर। 148 कहां से लाया ये मैं बता रहा हूं कहां से लाया। एक्चुअली हो क्या रहा है कि देखिए प्रॉपर्टी डीलर क्या कर रहे हैं, उन्होंने 975 स्क्वायर मीटर जमीन खरीदी, ठीक है, और उन्होंने कब्जा कर लिया। हो सकता मौके पे ज्यादा हो जमीन, अगर ज्यादा है तो वो किसी दूसरे की तो है, हो सकता है तालाब की जमीन हो, हो सकता है थोड़ा बहुत ग्राम की जमीन, ग्राम सभा की जमीन कब्जा कर लिया हो, हो सकता है उसमें कोई नाला नाली हो उसे भी कब्जा कर लिया हो, हो सकता है कि मेरे जैसे किसी साधारण व्यक्ति की जमीन पड़ी हो, ठीक है, और मुझे पता नहीं मेरी जमीन मौके पे कम है, और मान लीजिए मैंने मेड़बंदी नहीं करवाई है, सीमांकन नहीं करवाया, 116 117 की कार्रवाई नहीं करवाई और मेरी जमीन कम है, आपने उस पर निर्माण वगैरह प्रॉपर्टी डीलर ने प्लॉटिंग काट के पोजीशन दे के सभी को रजिस्ट्री कर दी, ठीक है। तो भाई एक बात बताइए, जब अगला बंदा अपनी मेड़बंदी कराएगा, पड़ोस वाला सह खातेदारक, जब नापतौल होगी तो जरीब आपके प्लॉट में आके गिरेगी, तो पता चलेगा, पता चला ये छठमा वाला प्लॉट जो है वो दूसरे के उसमें आ रहा है, और भाई आएगा भी, क्योंकि 975 खरीदी थी, 1123 कहां से कर दी, इलीगल होगा ना। अब भाई प्रॉपर्टी डीलर तो अपना बेच के जा चुका है, अब आप लड़िए मेड़बंदी का केस, आप लड़िए वहां पे पोजीशन का टाइटल का केस, ठीक है, आप कोर्ट कचहरी के चक्कर काटिए। तो मेरे कहने का मतलब ये है साथियों कि जब आप प्रॉपर्टी खरीदने जा रहे हो तो वहां पे ये देखिए इसने रजिस्ट्री कर, कितनी करवाई। अब प्रॉपर्टी डीलर कर क्या रहे हैं, उन्होंने मान लीजिए 100 बीघा की प्लॉटिंग की है, ठीक है, अब कई बार तो ये प्रॉपर्टी डीलर क्या कर रहे हैं, देखिए हमारे पास कई लोग डॉक्यूमेंट्स चेक कराने के लिए भेजते हैं कि सर ये प्रॉपर्टी हम खरीद रहे हैं, इसमें देख लीजिए आप खतौनी वगैरह रजिस्ट्री वगैरह सही है कि नहीं। तो कई लोगों का जब मैंने कैलकुलेशन किया, पता चला पता चला इन्होंने सौ बीघा ज़मीन खरीदी उदाहरण के तौर पे, ठीक है। अब सौ बीघा ज़मीन प्रॉपर्टी डीलर एक बार में तो खरीदते नहीं, या तो ये एग्रीमेंट कराते। तो देखिए मैं साथियों आपको बता दूं, अगर इनका एग्रीमेंट है तो ये आपको रजिस्ट्री नहीं करा सकते, ठीक है। एग्रीमेंट बिना कब्जा के होता है और ये आपको ट्रांसफ़र कर नहीं सकते, पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है, ये ये लोग करके आ रहे हैं, जैसे मान लीजिए सौ बीघा ज़मीन खरीदी और इन्होंने जो है सौ बीघा की रजिस्ट्रियाँ भी करा ली, लेकिन म्यूटेशन जो है मात्र बीस बीघा का करवाया है, ठीक है, और बेच रहे हैं ज़्यादा ज़मीन। अब एक बात बताइए भाई, बीस बीघा ज़मीन का म्यूटेशन करवाया आप, आपने जो है बीस परसेंट ज़मीन का म्यूटेशन करवाया है, बाकी सत्तर परसेंट लोगों का म्यूटेशन होगा ही नहीं, पत्रावली रिजेक्ट होंगी, ठीक है ना। तीसरा साथियों मैं आपको बता दूं क्या होगा कि कई लोग क्या करते हैं, सेक्शन 80 जो है उन्होंने खरीदी मान लीजिए सौ बीघा जमीन, उदाहरण है ये, और सेक्शन 80 कराया मात्र दो चार गांठों का बीस परसेंट जमीन का, बस। अब वही बात बाकी का तो हुआ नहीं सेक्शन 81 43, ये भी एक फ्रॉड हो रहा है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, जैसे मान लीजिए किसी प्रॉपर्टी डीलर ने खरीदी है एक हज़ार वर्ग मीटर ज़मीन, ठीक है, और उसने उसने थोड़ा बहुत कब्जा करके बेच दी बारह सौ, उसने दो प्लाट एक्स्ट्रा और बेच दिए, ठीक है। अब बात तो या तो वे सरकारी में जाएंगे या किसी दूसरे के ज़मीन में चले जाएंगे, कभी ना कभी उन पर बुलडोजर चलना है। तो अगर आपने ज़मीन खरीदी है तो भाई आप भी चेक करिए कहीं ये फ्रॉड आपके साथ भी नहीं, नहीं हो सक नहीं हो गया है। और लास्ट में जो लोग प्रॉपर्टी खरीदते हैं ना, उनके साथ अक्सर यही होता है, ठीक है ना। मेरे पास ऐसे कई मैटर्स आ रहे हैं। हमारा उद्देश्य ये कतई नहीं है कि आप लोग डरें, हमारा उद्देश्य ये है कि आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल से कुछ सीखने को मिले और आप जो है सावधान हो जाएं, ठीक है ना। इससे होगा क्या भाई, आपने मान लीजिए डबल रजिस्ट्री करवा ली, ठीक है, अब इससे दूसरों के भी परेशानी होगी, ठीक है। दोनों पक्ष आप जाइए कोर्ट कचहरी में लड़िए जाके, प्रॉपर्टी डीलर ने अपना पैसा ले लिया, प्रॉपर्टी डीलर तो भाग गया, ठीक है ना। तो ये चीज़ सावधानी से रहें। और बाकी अगर आप मान लीजिए बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहते हैं या डॉक्यूमेंट्स चेक करवाना चाहते हैं कि ज़मीन विवादित तो नहीं, तो आप चेक करवा सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे तो आपको फीस भी बता दी जाएगी।